पुलकित साहू एंड खुशी भाकर।
ओ बा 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 सुनना सुनना।
अब फिर से आप टू से काट सकते हो, लेकिन मुझे चलो छोड़ो यार, कर ही देते।
क्या कर सकते हैं सर? प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हैं, कर दो कर दो कर दो और लिख दो, जितना कर सकते कर दो, हमेशा से कर दिया करो एग्जाम में भी, कुछ ना कुछ पक्का समझ में आएगा।
तो प्राइम नंबर्स होंगे। हम्म, प्राइम नंबर्स ये क्या होता है? अरे यार कहीं कर रहे, गूगल करो जरा।
Hi and welcome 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 everyone to the foundation channel of Physics Wallah. मेरा नाम है ऋतिक मिश्रा और मैं हूं आप लोगों का Mathematics मेंटर स्लैश पता है आप लोगों को आपका दोस्त यार, ठीक है। और आज का लेक्चर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत छोटा होने वाला है। Class 8 के जितने भी चैप्टर्स हैं सारे चैप्टर्स में से सबसे पिद्दू सा नन्ना सा मुन्ना सा चैप्टर है क्यूब्स एंड Cube roots. अच्छा by the way by the way by the way by the way देखो भाई यार, स्क्वायर्स एंड स्क्वायर रूट्स मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं लास्ट क्लास में। अगर कोई कोई ऐसा है जिसको स्क्वायर्स और स्क्वायर रूट्स के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है, ऐसा ना करो भैया, वो बेसिक है यार। अगर वही नहीं पता होगा तो क्यूब्स एंड Cube roots समझ आ जाएगा क्या? आ जाएगा, आ जाएगा, टेंशन ना लो। लेकिन यार वो भी पढ़ लोगे तो वो भी आगे काम आएगा। एनीवे यार स्टार्ट करेंगे आज की क्लास और सबसे पहले ये देखेंगे कि आज हम लोग क्या क्या चीजें कवर करने वाले हैं। पेन किधर है, पेन किधर है? एक सेकंड रुकिएगा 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 रुकिएगा, पेन मिल गया है ना। हाँ तो मैं क्या कह रहा था कि आज सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आज हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे दोस्तों कि Cube of a number का मतलब क्या होता है। बहुत आसान है, जल्दी जल्दी। Perfect cube का मतलब क्या होता है, ठीक है। उसके बाद Cube roots का मतलब क्या होता है, उसके बाद कुछ Cube roots एस्टिमेट करेंगे, कुछ आइडिया अंदाजा लगाएंगे, ठीक है। यार अब स्टार्ट करने से पहले ना काफी सारे Lectures हो गए, एक एक शॉट में कंप्लीट करते जा रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है, मतलब मुझे तो बहुत मजा आ रहा है एंड I hope आप लोग को भी बहुत मजा आ रहा होगा। वैसे आप लोग की मैं कमेंट्स कमेंट्स देखता रहता हूं और मुझे बहुत अच्छा लगता है, मतलब your comments bring a very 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 big smile on my face, तो जेन्युइनली दिल से thank you for that, ठीक है। बट यहां पे मैं दो स्पेशल नामों का नाम लेना चाहता हूं, पुलकित साहू एंड खुशी भाकर। अगर मैं आप लोगों का नाम थोड़ा बहुत इधर उधर ले रहा हूं तो मुझे माफ कर देना दोस्तों, ठीक है। लेकिन ये दो स्टूडेंट्स ऐसे हैं ना कि ये हर वीडियो में I guess मुझे समझ में आ जाता है, कमेंट करते हैं, कमेंट करना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन उनकी कमेंट से मुझे ये समझ में आता है कि वो लोग सारे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इनफैक्ट वो क्वेश्चंस भी करते हैं जो मैं यहाँ पे करवा देता हूं।
तो यार मतलब मैं आप लोगों के लिए ताली बजाना चाहता हूं, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच यार, बहुत अच्छा लगता है ऐसे ही मुझे सब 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 लोग जो भी कमेंट्स करते हैं यार, बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। तो थैंक यू वेरी मच। अब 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 सर बकवास मत करो यार, स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलो यार देखते हैं, सबसे पहले समझते हैं दोस्तों कि आज Cube of a number का मतलब क्या होता है। नंबर तो पता है, नंबर तो पता है, ठीक है। Cube of a number for a given number, सबसे पहले डेफिनेशन देख ले, देखो देखो देखो। For a given number x we define cube of x is equals to x into x into x. अरे बहुत आसान है, बहुत सारे बच्चों को समझ आ गया होगा क्या है भैया मतलब, खुद ही सोच लो। सर कोई नंबर होगा टू, उसके Cube का मतलब है टू को टू से ही तीन बार मल्टीप्लाई करो, two into two into two कितना आ रहा है एट। इसका मतलब क्या, टू का Cube होता है एट। अच्छा टू के Cube का मतलब क्या, two raise to the power three, two raise to the power, अरे रेस टू द पावर पता है ना, पता है ना, हाँ हाँ ठीक है ठीक है ठीक है बाबुआ। एक एग्जाम्पल दोस्तों आप लोग के लिए लिखा हुआ है, कुछ और एग्जाम्पल्स मैं लिख देता हूं यार, बहुत मजे से चैप्टर को खत्म कर देंगे, पता भी नहीं चलेगा कब खत्म हो गया, ठीक है। मान लो मैंने एक और एग्जाम्पल लिया, मान लो आप प्लीज छोटा हो जाइए थोड़ा सा, वेरी गुड थैंक यू। हाँ मैंने मान लो अगर मुझे निकालना है कोई नंबर है उसका Cube, मान लो एट, एट का Cube मतलब क्या है दोस्तों, एट इंटू एट इंटू एट। समझ आ रहा है, इजी है भैया, बहुत इजी बहुत easy. Eight into eight into eight, क्या बात है। अरे आंसर तो निकाल दो भैया। हाँ तो eight into eight into eight क्या होता है, आप लोग कर लो कर लो कर लो, मैं डायरेक्ट, मैं डायरेक्ट है ना, मेरे को पता है ना, होशियार है थोड़ा, अरे होशियार नहीं है नहीं, प्रैक्टिस है इतनी सारी, ठीक है। आप लोग की भी हो जाएगी तो आप लोग को भी मजा आने लगेगा और जल्दी बनने लगेगा। तो I hope आप लोग को ये बात समझ में आ गई होगी, किसी भी नंबर के Cube का मतलब क्या, उसी नंबर को मल्टीप्लाई, उसी नंबर को मल्टीप्लाई, उसी नंबर को, ठीक है, क्लियर है Cube का मतलब। एक और एग्जांपल, टेन का Cube मतलब क्या, ten into ten into ten, eleven का Cube मतलब क्या, eleven into eleven into eleven, fifty का Cube मतलब क्या, fifty into fifty into fifty, sixty का Cube मतलब क्या, सिक्सटी इंटू सिक्सटी इंटू सिक्सटी। समझ आ गया सर, नेक्स्ट स्लाइड खोलो, बहुत आसान है, बहुत आसान है, ठीक है भैया। Perfect cube का मतलब क्या होता है, बहुत आसान, बहुत आसान और बहुत इंपॉर्टेंट। क्या बोला मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान देना है ना, ध्यान देना। Perfect cube दोस्तों, नेचुरल नंबर, कोई नेचुरल नंबर होगा, नेचुरल नंबर मतलब क्या, वन टू थ्री फोर, जाता जाऊंगा तो खत्म भी नहीं होगा, तो जाने का मतलब नहीं है ना, ठीक है। तो a natural number is said to be a perfect cube. एक नेचुरल नंबर को दोस्तों हम Perfect cube तब बोलेंगे जिसने स्क्वायर्स एंड स्क्वायर रूट्स का वीडियो देखा है उसको क्लियर हो गया होगा, पहले समझ में आ गया होगा सर क्या कहने वाले हैं, होशियार हो गए हो, ठीक है ठीक है। मैं समझाता हूं उन लोग के लिए जो नया है। अरे रुको रुको, स्वागत है आप लोग का चैनल पर। Perfect cube, if it is the cube of some other natural number.
कोई भी कोई भी नंबर होगा दोस्तों, ठीक है, उसको हम परफेक्ट Cube तब बोलेंगे, उसको हम परफेक्ट Cube तब बोलेंगे जब वो किसी दूसरे नंबर का Cube होगा। पल्ले पड़ा क्या? आराम से जाने दो, जाने दो, फ्लोइंग होने दो दिमाग में। किसी नेचुरल नंबर को हम परफेक्ट Cube, परफेक्ट Cube तब बोलेंगे दोस्तों जब वो किसी दूसरे नंबर का Cube होगा। समझ आ रहा है? फॉर एग्जाम्पल लिखा हुआ है, देखना जरा, वन का Cube मतलब क्या? One into one into one, one आएगा भैया, सही है। टू का Cube मतलब क्या? Two into two into two, eight आएगा भैया, डायरेक्ट आंसर लिखा हुआ है। थ्री का Cube मतलब क्या? Three into three into three, कितना आएगा? ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अब एक बात नोटिस करिएगा, one eight twenty seven sixty four one twenty five, one किसका Cube है भैया? वन का Cube. एट किसका Cube है? टू का Cube. ट्वेंटी सेवन किसका Cube है? किसी और नंबर का Cube. ध्यान देना दोस्तों, ध्यान देना, सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। वन किसी दूसरे नंबर का Cube है, कोई दूसरा नंबर है वो नंबर खुद भी हो सकता है, ठीक है। एट किसी दूसरे नंबर का Cube है, ट्वेंटी सेवन किसी दूसरे नंबर का Cube है, है ना। कोई नंबर है वो किसी और नंबर का Cube है, कोई नंबर है वो किसी और नंबर का Cube है, ये नंबर है किसी और नंबर का Cube है, ये नंबर है किसी और नंबर का Cube है, ये नंबर है किसी और नंबर का Cube है, ये नंबर है, अच्छा दूसरा तो गई नहीं है ना, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो ये जो भी नंबर्स हैं, कौन कौन से नंबर्स? One eight twenty seven sixty four one twenty five, one eight twenty seven sixty four one twenty five, ठीक है। ये किसी और नंबर का Cube है, ये किसी और नंबर का Cube है, इसीलिए इन नंबर्स को हम क्या बोलेंगे? Perfect cubes. कौन कौन से नंबर्स को दोस्तों? One eight twenty seven sixty four one twenty five. क्यों? क्योंकि हम वन को वन का Cube, एट को किसी और नंबर का Cube, ट्वेंटी सेवन को किसी और नंबर का Cube, सिक्सटी फोर को किसी और नंबर का Cube, वन ट्वेंटी फाइव को किसी और नंबर का Cube. अब और अच्छे से तब समझ में आएगा जब एक एग्जांपल मैं आपको ऐसा दूंगा, बहुत ध्यान से समझना दोस्तों। मैंने कोई नंबर लिया, सुनना, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन को क्या आप लोग किसी और नंबर का, कोई भी नंबर मान लो ए होगा, उसका Cube लिख सकते हो क्या? ट्वेंटी नाइन को क्या आप किसी और नेचुरल नंबर का Cube लिख सकते हो क्या? Natural number, natural number, natural number पता है ना, वन टू थ्री है ना। क्या ट्वेंटी नाइन को आप किसी और नंबर का Cube लिख सकते हो क्या? नहीं लिख सकते, आप कोशिश करके देखो, ठीक है। तो ऐसे नंबर्स परफेक्ट Cube नहीं कहलाते। फॉर एग्जाम्पल मैं एक और नंबर लेता हूं दोस्तों, थर्टी टू। थर्टी टू को भी आप किसी और नंबर का Cube नहीं लिख पाओगे, थर्टी टू को भी आप किसी और नंबर का Cube नहीं लिख पाओगे। This is not possible. Natural number की बात कर रहा हूं, नेचुरल नंबर की। समझ आ रहा है? एक और एग्जांपल ले दोस्तों, क्या हंड्रेड को, क्या हंड्रेड को आप किसी और नंबर का Cube लिख सकते हो क्या? सोच लो, क्या किसी नंबर को आप तीन बार मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हंड्रेड आएगा? Two into two into two eight होता है, हंड्रेड नहीं आ रहा। Five into five into five one twenty five होता है, हंड्रेड नहीं आ रहा। Four into four into four कितना होता है? कितना होता है? कितना? सिक्सटी फोर, तो हंड्रेड नहीं आ रहा। समझ में आ रहा ना? देखो मैंने क्या करा, मैंने थोड़ा सा अंदाजा लगा के निकालने की कोशिश करी। तो अगर मैं फोर का Cube लेता हूं तो दोस्तों ये आता है सिक्सटी फोर। अगर मैं फोर के बाद क्या आता है फाइव का Cube, फाइव का Cube क्या आता है दोस्तों वन ट्वेंटी फाइव। बात समझ में आ रही है? अब सिक्सटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव के बीच में तो बहुत सारे नंबर है, मतलब हंड्रेड भी आएगा, समझ में आ रहा है? और फोर और फाइव के बीच में तो कोई नंबर नहीं है। फिर से सुनना, सिक्सटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव के बीच में तो बहुत सारे नंबर, या फिर ऐसा कहूं सिक्सटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव के बीच में हंड्रेड आता है, लेकिन फोर और फाइव के बीच में तो कोई नंबर आता ही नहीं है। इसका मतलब हंड्रेड किसी और नंबर का Cube नहीं होगा। ठीक है, सिंपल सी भाषा में, सिंपल सी भाषा में अगर आप किसी नंबर को किसी दूसरे नंबर का Cube नहीं लिख सकते हो तो वो नंबर Perfect Cube नहीं कहलाएगा, और अगर लिख सकते हो तो वो नंबर Perfect Cube कहलाएगा। जैसे कि वन Perfect Cube है, एट Perfect Cube है, ट्वेंटी सेवन Perfect Cube है, सिक्सटी फोर Perfect Cube है, वन ट्वेंटी फाइव Perfect Cube है। क्यों? क्योंकि इनको आप वन का Cube, टू का Cube, थ्री का Cube, फोर का Cube, फाइव का Cube लिख सकते हो। I hope clear हो गया होगा। बहुत ज्यादा बात कर ली स्लाइड के बारे में। ठीक है, आगे चलते हैं दोस्तों। अब क्या करना पड़ेगा भाई, ये टेस्ट पढ़ लो, ये टेस्ट पढ़ लिया, पूरा चैप्टर बन गया भाई, पूरा चैप्टर बन गया। जरा देखो क्या कह रहा है test. A given natural number, कोई भी नेचुरल नंबर होगा, इज अ Perfect Cube. उस नेचुरल नंबर को मैं Perfect Cube तब बोलूंगा if it can be expressed. Express को आप रिटर्न भी बोल सकते हो, एक्सप्रेस मतलब रिटर्न, ठीक है। Expressed as the product of, किस किस का प्रोडक्ट मतलब क्या, मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो कोई नेचुरल नंबर को दोस्तों आप Perfect Cube तब बोलोगे जब उसको हम लिख सकते हैं कैसा, product of triplets of equal factors. Product of क्या, triplets of equal factors. Triplets का मतलब क्या, तीन चीजें। ट्रिपलेट्स का मतलब क्या, तीन चीजें, तीन का कॉम्बिनेशन। पेयर का मतलब दो का कॉम्बिनेशन, ट्रिपलेट्स का मतलब तीन का कॉम्बिनेशन। समझ आ रहा है, क्लियर हो रहा है? बहुत बढ़िया। मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। अगर मान लो दोस्तों मुझे चेक करना है कि वन एटी नाइन क्या एक Perfect Cube है, वन एटी नाइन क्या एक Perfect Cube है, तो क्या करेंगे, इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, क्योंकि इसका फैक्टर्स निकालेंगे। कुछ फैक्टर्स की बात कर रहे हैं दोस्तों, बात कर रहे हैं, बने रहो इस क्वेश्चन के लास्ट तक सब क्लियर हो जाएगा। मैंने क्या करा, वन एटी नाइन के फटाफट चलो इधर ही निकालता हूं, देखते रहना देखते रहना भैया। हाँ, वन एटी नाइन के फैक्टर्स निकालते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन कर रहा हूं। सर प्राइम फैक्टराइजेशन करने का मतलब क्या होता है, मैं वन एटी नाइन को सिर्फ उसी नंबर से, उन्हीं नंबर से डिवाइड करूंगा जो प्राइम नंबर्स होंगे। हम्म, प्राइम नंबर्स ये क्या होता है? अरे यार कहीं कर रहे हो, गूगल करो जरा। हाँ ठीक है भैया, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री थ्री जा नाइन, क्लियर है बात है। थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, ठीक है, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ठीक है, सेवन वन जा सेवन। I hope ये आपको बात समझ में आ गई होगी। प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया भैया, है ना, एकदम टूट चुका है वन एटी नाइन, ठीक है, टूट चुका है, क्या बात है। तो वन एटी नाइन को दोस्तों मैं क्या लिख सकता हूं, वन एटी नाइन को मैं लिख सकता हूं क्या, Three into three into three into seven लिख सकता हूं या फिर एक्सप्रेस कर सकता हूं, एक ही बात है। 189 को मैंने एक्सप्रेस कर दिया ऐसे, 189 को एक्सप्रेस कर दिया ऐसे, या फिर लिख दिया ऐसे। क्लियर है बात है, समझ में आ रहा है? अब बहुत ध्यान से, 189 मुझे चेक करना है कि क्या ये Perfect Cube होगा, मतलब मुझे ये पता लगाना है दोस्तों, <coughs> सॉरी सॉरी एक्सक्यूज मी भाई, माफी है ना, हाँ मुझे ये पता लगाना है दोस्तों कि क्या 189 किसी दूसरे नंबर का Cube होगा। दिमाग में क्लियर होना चाहिए, क्या 189 किसी दूसरे नंबर का Cube होगा, ये मुझे पता करना है। मैं कैसे पता कर रहा हूं? प्राइम फैक्टराइजेशन करके, प्राइम फैक्टराइजेशन करके, ठीक है। अब पता कैसे लगेगा? अगर 189 दोस्तों, 189 को आप ट्रिपलेट्स के फॉर्म में लिख सकते हो, तीन का ट्रिपलेट बन गया, कितने तीन है? तीन, तो ट्रिपलेट बन गया। सेवन के साथ ट्रिपलेट बनने के लिए दो और सेवन होने चाहिए थे। सेवन के साथ ट्रिपलेट मतलब क्या, तीन चीजें कंबाइन होके, तीन चीजें कंबाइन होके ना, सेवन के साथ ट्रिपलेट बनने के लिए तीन सेवन होने चाहिए थे, लेकिन एक ही सेवन है। इसका मतलब, इसका मतलब क्या, 189 को आप किस किस का प्रोडक्ट नहीं लिख सकते? प्रोडक्ट ऑफ इक्वल फैक्टर्स या फिर product of triplets of equal factors. समझ में आ रहा है? तीन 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 नंबर का फैक्टर्स में नहीं लिख सकते, इसीलिए, इसीलिए 189 एक Perfect Cube नहीं है। समझ में आ रहा है? सेवन छूट गया बेचारा। अगर दोस्तों यहां पे ऐसा होता, दो बार सेवन और होता ना, तो क्या हो जाता भैया, सेवन का भी ट्रिपलेट बन गया, सेवन का भी ट्रिपलेट मतलब बन गया, मतलब क्या, ये ट्रिपलेट, ये ट्रिपलेट, दोनों का प्रोडक्ट है, ये ट्रिपलेट, ये ट्रिपलेट, दोनों का प्रोडक्ट है। इसका मतलब क्या हो जाता, 189 एक Perfect Cube हो जाता। लेकिन अभी तो दो सेवन नहीं है, तो ये एक Perfect Cube नहीं है। क्या लिख दोगे आप यहां पे, 189। अच्छा यहां पे यही बोला हुआ था कि it is not a Perfect Cube, ये दिखाओ ये Perfect Cube नहीं है, तो हमने दिखा दिया। समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है? It is not a Perfect Cube, therefore 189 is not a Perfect Cube. Clear है, समझ में आ रहा है? एक्सक्लेमेशन की जगह फुल स्टॉप लगा दो। देयरफॉर सर कैसे, मतलब यहां पे ना अपन को स्टार्टिंग में कुछ लिखना पड़ता है, वो लिखें क्या, वो लिखना हमको आना चाहिए, ठीक है। सिंस, सिंस मैं आपको बता देता हूं, सुनना, since 189 can not be written as या can not be expressed as the product of triplets of equal factors, 189 cannot be expressed as the product of triplets of equal factors, thus या फिर therefore 189 is not a Perfect Cube. समझ आ रहा है? आगे देखते हैं भैया और क्वेश्चंस आगे क्या दे रहे हैं जरा देखिए। So that 216 is the Perfect Cube. हमें क्या दिखाना है कि 216 एक Perfect Cube है। इसका मतलब क्लियर होना चाहिए। इसका मतलब क्या, हमको बोल रहे हैं कि 216 बताओ कि ये Perfect Cube है, उनको पहले से ही पता है कि वो है, बस हमको उनको भी बताना है कि हाँ है।
समझ कैसे बताएंगे? अगर 216 को मैं product of triplets of equal factors लिख सकता हूं, किसका किसका ट्रिपलेट? इक्वल फैक्टर्स का। वो ट्रिपलेट ऐसा नहीं हो सकती है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि seven into three into two, नहीं नहीं भाई, ये भी ट्रिपलेट है लेकिन इक्वल फैक्टर्स का नहीं है। इक्वल फैक्टर्स मतलब क्या? तीनों तीन होना चाहिए, तीनों सात होना चाहिए। For example seven into seven into seven होना चाहिए, three into three into three होना चाहिए, two into two into two होना चाहिए। इसको बोलते हैं ट्रिपलेट्स ऑफ इक्वल फैक्टर्स। और प्रोडक्ट्स का मतलब तो समझ गए होगे आप, ठीक है। करते हैं भैया प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं जल्दी से 216 का। 216 का दोस्तों हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये? टू वन जा टू। आ, बहुत सारे बच्चे क्या गलती करते थे सर, टू एट जा सिक्सटीन। बहुत सारे बच्चे ऐसा करते हैं, जरा देखना, टू वन जा टू सही है, टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है, लेकिन ये गलत है। खुद सोचो, two into eighteen, two into eighteen इतना छोटा नंबर आप करके देख लो। आप यहां पे एटीन इंटू टू करके देखो, आपको पता चलेगा कि टू वन जा टू थ्री, थर्टी सिक्स आ रहा है। अरे टू वन सिक्स आना चाहिए तो थर्टी सिक्स आ रहा है। समझ में आ रहा है ना भैया? Two into eighteen two one six आना चाहिए, लेकिन टू इंटू एटीन तो थर्टी सिक्स आ रहा है। तो सर ये गलत कैसे है? क्योंकि आप लोगों ने गलत करा है, आप बेसिक मैथ्स भूल चुके हो। और वो बेसिक मैथ क्या है? बेसिक मैथ ये कहती है दोस्तों, बहुत ध्यान से देखना, ये कहती है कि अगर आप दो नंबर्स को एक साथ उठा रहे हो, भैया वन तो नहीं आता ना टू की टेबल में, सिक्सटीन आ सकता है। तो अगर आप दो नंबर को एक साथ उठा रहे हो तो आपको बीच में जीरो लगाना जरूरी है। क्लियर है आहिस्ता से भैया? हाँ, टू एट जा सिक्सटीन, क्लियर है? हाँ, two into one zero eight करोगे तो टू वन सिक्स आ जाएगा। करते जाते हैं भैया, टू फाइव जा फोर जा, टू टू जा वन बचा, टू सेवन जा थ्री नाइन जा, आगे चलता ही जा रहा है भैया ये तो, थ्री थ्री जा थ्री वन जा, है ना? क्लियर है बबुआ? ये देखो भैया आ रहा है आंसर, बढ़िया। फैक्टर्स निकाल लिए, अब जल्दी से लिख लेते हैं भैया। आ, क्या लिखा भैया? टू वन सिक्स को हम, two one six can be written as, या can be expressed as two into two into two into three into three into three. I hope आप लोग को बात समझ आई होगी कि टू वन सिक्स एक पर, Perfect Cube क्यों है, क्योंकि इसको आप product of triplets of equal factors लिख सकते हो। किस किस का प्रोडक्ट, किस किस का प्रोडक्ट, किस किस का product? Triplets of equal factors, triplets, triplets of equal factors, of equal factors. समझ में आ रहा है? अगर आप ऐसा कर सकते हो इसका मतलब टू वन सिक्स एक Perfect Cube है, ठीक है। अगर आपको इसको लिखना हो तो आप ऐसे लिखोगे, सिंस, बहुत ध्यान से, ठीक है, मैं एक बार लिख के दिखा देता हूं। Since two one six can be written as product, product of triplets of equal factors, therefore, ये दो therefore का साइन होता है, ठीक है, therefore 216 is a Perfect cube. समझ में आ रहा है? राइटिंग ठीक लिखी है भैया, ठीक है, इंप्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं बबुआ, है ना, ठीक है भैया। तो 216 Perfect Cube है, ठीक है। Find the number whose cube is 216। अब हमसे दोस्तों ये भी पूछ रहे हैं कि 216 कौन से नंबर का Cube है, क्योंकि अगर 216 Perfect Cube है इसका मतलब वो किसी और नंबर का Cube तो हो गई। सर ये कैसे निकालेंगे? बहुत आसान है, ऑलरेडी कर चुके हैं, जरा देखो बस एक स्टेप और ऐड करनी पड़ेगी, बहुत ध्यान से। इस ये जो आपने तीन बार लिखा है ना, इसको आप क्या कर दो, इसको आप एक बार लिख दो, ये जो तीन बार लिखा है इसको आप एक बार लिख दो, ठीक है। टू थ्री कितना होता है सिक्स, टू थ्री होता है सिक्स। क्लियर है? क्या करा मैंने, जो ट्रिपलेट था उसको एक बार लिखा, ये जो ट्रिपलेट था उसको एक बार लिखा, जो मल्टीप्लाई करके आंसर आया वही नंबर का Cube ये नंबर होगा। करके भी देख सकते हो आप, यहाँ पे सिक्स का Cube होगा 216, आप करके भी देख सकते हैं। I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा दोस्तों, ठीक है। आगे चलते हैं यार। What is the smallest number by which one three, अच्छा यार फिर से, फिर से मैं फिर से याद दिला देता हूं, जो मेरे साथ बहुत समय से बने हुए उन लोग को पता है कि मैं क्या बोलता हूं, कि मैं नीचे रुक जाता हूं, आप लोग को करने को बोलता हूं, ट्राई करो, ट्राई करो, क्वेश्चन समझने की कोशिश करो। मैं मानता हूं कि नया क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन मैंने अभी क्लास में नहीं करवाया है, क्या इसका मतलब ये कि आप लोग ट्राई नहीं करोगे? कोशिश तो करो, 50% तो क्वेश्चन समझ में आएगा भाई, 50% आ गया ना बहन, 50% आ गया ना, अरे दोस्तों 50% आ गया ना, हो गया आपका काम, ठीक है। मैं मान के चल रहा हूं, विश्वास कर रहा हूं कि आप लोगों ने ट्राई कर लिया होगा, नहीं बना कोई दिक्कत नहीं, मैं हूं ना यार, ठीक है। What is the smallest number by which 1323 must be multiplied? ऐसा कौन सा छोटा नंबर होगा जिसको आप 1323 में मल्टीप्लाई कर दो? ऐसा कौन सा छोटा नंबर होगा, सबसे छोटा, लीस्ट मतलब स्मॉलेस्ट मतलब सबसे छोटा, ऐसा कौन सा छोटा नंबर होगा जिसको आप इसमें मल्टीप्लाई कर दो so that the product is a perfect cube. So that the product मतलब क्या सर? अरे भैया 1323 को किसी और नंबर से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो उसको प्रोडक्ट करना ही तो बोलेंगे, बात सही है। हाँ, तो जो आंसर आएगा 1323 को किसी और नंबर से मल्टीप्लाई करके वो एक Perfect Cube बन जाए, वो एक क्या बन जाए, Perfect Cube बन जाए। तो बेसिकली करना क्या है हम लोगों को दोस्तों, मिलके एक ऐसा नंबर फाइंड करना है जिसको आप इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो जो आंसर आए ना, जो प्रोडक्ट आए वो एक Perfect Cube बन जाए। ये कैसे करेंगे सर, ये तो आपने सिखाया ही नहीं, लेकिन मैंने जो सिखाया है वो तो कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं सर? प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हैं। कर दो, कर दो, कर दो और लिख दो, जितना कर सकते कर दो, हमेशा ऐसा कर दिया करो एग्जाम में भी, कुछ ना कुछ पक्का समझ में आएगा, ठीक है भैया। हाँ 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 ठीक। अरे आप फिर आ गए यार, हट जाइए, हट जाइए, हट जाइए, तनिक रुकिएगा। हाँ, आ, 1323, ठीक है। अच्छा एक बात तो क्लियर है ना दोस्तों कि ये जो 1323 है ये पक्के से Perfect Cube नहीं है। क्यों नहीं है ये आपको कैसे पता? अरे हमको क्वेश्चन में बोला है कि किसी नंबर को इसमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तब जाके Perfect Cube बनेगा, पहले से नहीं है, ठीक है। हाँ ठीक है भैया, टू सिक्स, ठीक है दोस्तों, 1 ऊपर कैरी हुआ, टू सिक्स। अरे सर 2 की टेबल में कैसे आएगा?
ठीक है, लास्ट में इवन नंबर नहीं है ना, थ्री के में आ जाएगा क्या? आ जाएगा, आ जाएगा। थ्री फोर जा ट्वेल्व। सर आपने बोला था अगर आप दो नंबर को साथ में लेते हो भैया वन तो नहीं आता थ्री की टेबल में, थर्टीन आ जाता है, या थर्टीन भी नहीं आता, थर्टीन से छोटा आ जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट ये कि मैं दो नंबर साथ में ले रहा हूं। तो सर आपने बोला था कि जीरो लगता है, लगा दो भैया, लगा दो, लगा दो, लगा दो, यहाँ पे जीरो लगा दो। लेकिन अगर किसी नंबर के स्टार्टिंग में जीरो लगाओगे तो कौन फर्क पड़ेगा क्या? अरे नहीं पड़ेगा। इसलिए Mathematics के टीचर, Mathematics के मंटर, मंटर Mathematics के आपके दोस्त नहीं लगाए थे जीरो, तो माफ कर दो। ठीक है भैया, हटा देते हैं, है ना। थ्री फोर जा ट्वेल्व दोस्तों, वन आगे गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री वन जा थ्री। क्लियर है बातें? इसको और करके देखते हैं भैया। थ्री वन जा थ्री, वन ऊपर कैरी हुआ, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन ऊपर कैरी हुआ, और नहीं आएगा, नहीं आएगा, नहीं आएगा भाई, थ्री की टेबल में नहीं आएगा, नहीं आ रहा ना। थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा, अरे आ रहा है भैया, आ रहा है। थ्री वन जा थ्री, आगे वन गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, आगे टू गया, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, ठीक है। थ्री फोर जा ट्वेल्व, फिर से दो नंबर साथ में लिया, आगे जीरो आएगा, लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि आगे आ रहा है, बीच में आता है तो लगाना पड़ता है। थ्री फोर जा ट्वेल्व, टू कैरी हुआ, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, सेवन की टेबल में सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन वन जा सेवन। I hope दोस्तों आप लोग को बातें समझ में आ गई होंगी। इतना आता है ना, और आगे भी आता है वो भी लिख दो भैया, जल्दी से करेंगे, जल्दी से एकदम। हाँ तो वन थ्री टू थ्री को, वन थ्री टू थ्री को हम कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं या कैसे लिख सकते हैं? Sir three into three into three into seven into seven लिख सकते हो। अब आपको यहीं से समझ में आ गया होगा क्या कि ये एक Perfect cube नहीं है, वो तो वैसे भी नहीं था, क्वेश्चन में दे रहे हैं। क्यों नहीं है सर? क्योंकि तीन तो तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है, लेकिन सेवन से दो तीन बार मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है, सेवन का ट्रिपलेट नहीं बन रहा, मतलब ये Perfect cube नहीं है। अरे नहीं है तो हमसे कुछ बोला है, एक छोटा सा पिद्दू सा नंबर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा यहां पर, जो जाके इसको Perfect cube बना देगा। वो नंबर कौन सा होगा दोस्तों? आप खुद सोचो ना कि ये Perfect cube क्यों नहीं है। सर इसलिए नहीं है क्योंकि एक सेवन नहीं है, एक सेवन नहीं है। तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि अगर यहां पे मैं सेवन खुद से मल्टीप्लाई कर दूं, खुद से, हाँ खुद से, तो क्या ये Perfect cube बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। बस वही अपना आंसर है। I hope आप लोग को बातें समझ में आ गई होंगी भैया कि देयरफॉर, देयरफॉर क्या, seven is the smallest number that should be multiplied to one three two three to make it a perfect cube. Clear है बातें? अरे सही है ना भाई, अगर आप यहां पे खुद से थ्री मल्टीप्लाई कर दोगे तो बन गए ना पेयर, इसका एक और इसका एक, पेयर नहीं ट्रिपलेट, हो गया Perfect cube. I hope आप लोग को समझ में आ गई होंगी दोस्तों बात। अरे तनिक सेवन है रे, Psi one psi one psi one, ठीक है। आगे चले दोस्तों, चलो बहुत बढ़िया। इवैल्यूएट कुछ परफेक्ट क्यूब्स नहीं, कुछ क्यूब्स के आंसर निकालने हैं। अरे एट का Cube मतलब क्या, eight into eight into eight, nine का Cube मतलब क्या, nine into nine into nine, ten का Cube मतलब क्या, ten into ten into ten. अरे तो भैया फोर बाय सेवन का Cube मतलब क्या होगा, डर क्यों रहे हो, कर लेंगे सर। कोई नंबर उसको तीन बार मल्टीप्लाई करो उसी नंबर से, कर लेते कर लेते। तो इसको मैं करके दिखा रहा हूं भैया, रैशनल नंबर है, पी बाय क्यू के फॉर्म में है, है ना। हाँ, four upon seven into four upon seven into four upon seven. Sir तीन बार क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हो, ऐसा क्वेश्चन तो आप लोग को नहीं आना चाहिए। आ रहा है क्या? अरे यार ठीक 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 कर रहा हूं ना मैं। हाँ यार मैं देखो बहुत मस्ती में पढ़ाता हूँ क्योंकि मुझे मजा आता है, ठीक है, मजा आता है ना। ये Cube क्यों लगा दिया मैंने? हाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं दोस्तों, कितना आएगा? रैशनल नंबर को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं भैया, ऊपर वाला ऊपर से, नीचे वाला नीचे से, ठीक। Four into four into four कितना हो जाएगा भैया? Sixty four. Seven into seven into seven कितना हो जाएगा भैया? हम्म, नहीं आता, नहीं आता। आता है क्या? आता है, थ्री फोर्टी थ्री होता है। सर आपको आता है, हमें नहीं आता। अरे तो करके देख लीजिए भैया, करके देख लो, यही आएगा आंसर, ठीक है। ये दोनों आप पे छोड़ दूं, सर ये क्या है, ये नहीं समझ आ रहा, ये तो कर लेंगे। अरे यार चलो बता देते हैं भैया, फिर नहीं आ रहा तो कुछ नन्हे मुन्ने बच्चों को बता देते हैं भैया। हाँ तो वन थ्री बाई टेन दोस्तों ये एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, मिक्स्ड फ्रैक्शन, ठीक है। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन को नॉर्मल फ्रैक्शन में कन्वर्ट कैसे करेंगे भैया? Ten into one ten plus three, ten into one ten plus three कितना, थर्टीन बाई टेन दोस्तों। तो थर्टीन बाई टेन का Cube निकालना है, कैसे निकालेंगे भैया? Thirteen by ten into thirteen by ten into thirteen by ten. Clear है बातें, कर लोगे सॉल्व, आंसर निकाल के बताइएगा, ठीक है। बहुत अच्छे भैया, ये आपका आंसर यहां पे आ जाएगा, ठीक बा। आपके ऊपर छोड़ रहा हूं, ये भी आपके ऊपर छोड़ रहा हूं। बहुत आसान सा चैप्टर है, बहुत आसान सी बातें हैं, ठीक है। बहुत अच्छे भैया। क्यूब्स ऑफ नेगेटिव नंबर, कुछ एक दो बातें और समझ लेते हैं, फिर और क्वेश्चंस करेंगे भैया। क्यूब्स ऑफ नेगेटिव नंबर, अब मुझे ये तो समझ में आ गया कि पॉजिटिव नंबर का Cube मतलब क्या, one into one into one, ten into ten into ten, two hundred into two hundred into two hundred, है ना। अगर मान लो कोई नेगेटिव नंबर, नेगेटिव नंबर मतलब का माइनस टू, तो उसका Cube क्या होगा? अरे minus two into minus two into minus two. Clear है बात सर? लेकिन बात यह आती है कि साइन कौन सा आएगा, तो वही चीजें लिखी हुई हैं। The cube of a positive number is always positive. अगर कोई पॉजिटिव नंबर का आप Cube निकाल रहे हो, फॉर एग्जांपल कोई भी पॉजिटिव नंबर ले लूं, थ्री ले लूं, ठीक है sir, three, sir three plus का साइन तो लगाया नहीं आपने। अगर नंबर के आगे दोस्तों कोई साइन नहीं लगा तो वो मान के चलते हैं कि प्लस होता है, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, थ्री का Cube भैया, तो अगर हमको थ्री का Cube निकालने को बोल रहे हैं तो three into three into three, ठीक है, कितना आएगा भैया? Twenty seven. क्या ट्वेंटी सेवन एक प्लस का पॉजिटिव नंबर है क्या? है, बिल्कुल है भैया, नहीं लगा इसका मतलब ये नहीं है कि नहीं है, है ना, है, कोई साइन नहीं लगा मतलब पॉजिटिव साइन लगा हुआ है, ठीक है। तो बस यही बात थी दोस्तों कि अगर कोई पॉजिटिव नंबर आप लेते हो, उसका आप Cube करते हो तो आपको पॉजिटिव नंबर ही मिलेगा। लेकिन अगर आप कोई नेगेटिव नंबर लेते हो, याद रखना, अगर आप कोई नेगेटिव नंबर लेते हो, अगर आप उसका Cube करते हो तो आपको नेगेटिव में आंसर आएगा। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, इसी को ले लेता हूं मैं, minus three into minus three into minus three, या फिर ऐसा कहूं माइनस थ्री का Cube लिखा रहेगा तो आंसर तो ट्वेंटी सेवन आएगा भैया, three into three into three twenty seven, लेकिन वो माइनस का ट्वेंटी सेवन आएगा। समझ में आ रहा है? अब ऐसा क्यों होता है? धीरे धीरे आप लोग चीजें सीख जाओगे, समझ जाओगे, ठीक है। फिलहाल इतना ही मुझे बताना था आप लोग को, I hope आप लोग समझ गए होंगे। एक और एग्जांपल दे दें क्या सर? दे दो सर, दे दो। मान लो माइनस टेन का अगर Cube आपसे बोला गया तो माइनस टेन का Cube होता है दोस्तों माइनस थाउजेंड। सर थाउजेंड कैसे पता चला? Ten into ten into ten होता है थाउजेंड, माइनस का साइन मैंने ऐसे ही लगा दिया। क्लियर है बातें? आगे चलते हैं भाई, आगे चलते हैं। चलो, properties of cubes of number, दो ही प्रॉपर्टीज है भैया, दो ही प्रॉपर्टीज है। क्या प्रॉपर्टीज है? The cube of every even number is even. कोई भी इवन नंबर, इवन नंबर पता है ना, two four six eight ten twelve, समझ गए होगे ना। ऑड नंबर मतलब क्या? फाइव सेवन थ्री वन, हम्म, समझ में आ रहा होगा ना। तो दोस्तों अगर कोई आप इवन नंबर लेते हो, उसका Cube करते हो तो आपको इवन ही मिलेगा, करके देख लेना, ठीक है। अगर आप कोई ऑड नंबर लेते हो, उसका आप Cube करते हो तो आपको ऑड ही मिलेगा। Cube करने का मतलब क्या? A into A into A, तीन बार मल्टीप्लाई, आगे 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 आगे। बहुत अच्छे। कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं दोस्तों, कुछ डेसिमल वाले क्वेश्चंस कर लेते हैं। बहुत सारे बच्चों को डर लगता है डेसिमल से, तो इसलिए बता देते हैं। 1.2 का Cube, घबराना नहीं है दोस्तों, घबराना नहीं है, ठीक है। हाँ तो ए वाला कर रहे हैं ना अपन। अरे ये बार बार डब्बा काहे बन जाता है रे। हाँ तो 1.2 का Cube मतलब क्या? 1.2 इंटू 1.2 इंटू 1.2, यही मतलब होगा तीन बार मल्टीप्लाई करना। अब बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, ऐसा कुछ करेंगे, 1.2 इंटू 1.2, टू टू जा फोर, और फिर वो ऐसे, फिर जो आंसर आएगा उसको इससे करेंगे। नहीं, डेसिमल को ऐसे मल्टीप्लाई करते हैं क्या बच्चों? नहीं करते दोस्तों। कैसे करते हैं बता देते हैं। डेसिमल को भूल जाओ, भूल जाओ, डेसिमल को हटा दो। मान लो 12 इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व है, अब करो मल्टीप्लाई, ठीक है। तो 12 इंटू ट्वेल्व दोस्तों क्या होता है? 144, और 12 इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व क्या होगा? 1728। कितना होगा भैया? 1728। सर इतनी जल्दी जल्दी आंसर कैसे निकाल रहे हो? अभी बता देता हूं, वैसे आप लोग को याद रखना पड़ता है, आप लोग करोगे ना तो आप लोग को भी बन जाएगा, ठीक है। अच्छा सर डेसिमल का क्या करें? कितने डेसिमल थे भैया? 1 2 3, तो इसको तीन प्लेसेस खिसका दो, 1 2 3। समझ में आ रहा है? कहां लग जाएगा डेसिमल भैया? यहां लग जाएगा। I hope आप लोग को बातें क्लियर होंगी। आंसर ये आएगा 1.728। क्लियर है? बहुत आसान है, ठीक है। इसको कर लेते भैया एक और, कि आप लोग के पास छोड़ दूं? सर ये मत करो, ये कर लेंगे, तो चलो ठीक है ये कर लेंगे भैया। सर ये कर दो, बहुत टफ लग रहा है। <laughs> ठीक है भैया कर देते हैं। देखो भैया सी है ना, 0.05 का whole cube is equals to, यही मतलब होगा दोस्तों 0.05 इंटू 0.05 इंटू 0.05, तीन बार मल्टीप्लाई, ठीक है। सर आपने बोला आपने बोला कि डेसिमल हटा के करो तो five into five into five क्या होगा? याद रखेंगे 125 होता है। फाइव का Cube 125 होता है। सर एक दो एक दो एक दो, सर छह डेसिमल प्लेसेस बगल की तरफ खिसकानी पड़ेंगी। तो सर यहां पे तो छह प्लेसेस है ही नहीं। फिर से दोस्तों, फिर से यहां पे तीन बार डेसिमल प्लेसेस खिसकाना था, एक दो तीन, सही है। यहां पे कितने कदम चलना है भैया? एक दो एक दो एक दो, छह बार। छह बार कदम चलने के लिए तो सीढ़ियां ही नहीं है सर, समझ आ रहे हैं ना भैया? छह बार कदम चलने के लिए तो सीढ़ियां ही नहीं है। यहां पे तीन कदम चलने के लिए लेफ्ट की तरफ सीढ़ियां थी, है ना, नंबर्स थे। यहां पे तीन कदम चलने के लिए सीढ़ियां है ही नहीं, तो कैसे चले? तो वही मैं आपको समझा देता हूं भैया क्या करना पड़ेगा, बहुत आसान है। यहां पे आप खुद की मर्जी से जीरो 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 लगा दो, ठीक है। यहां पे सीढ़ियां बना दो भैया, जितनी सीढ़ियां बनानी है बना दो। क्लियर है? बहुत अच्छे भैया। अब क्या करो, अब कदम चल लो सर, सीढ़ी बन गई तो कदम चल लो। एक दो तीन चार पांच छह, कहां लगेगा भैया? यहां पर। समझ आ रहा है? तो इसको कैसा लिख दोगे आंसर में? ऐसा लिख देना zero zero point zero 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 one two five. अब चाहो, चाहूं या ना चाहूं या चाहो, आप इसको मिटा दो, ठीक है, क्लियर है। ये एक जीरो एक्स्ट्रा छूट गया था, उस सीढ़ी की जरूरत नहीं थी, है ना, उतना नहीं चलना था, है ना, तो उसको मिटा दिया और आंसर आ गया ये। I hope बातें समझ में आ गई होंगी। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं भैया। चलो भैया चलो, shortcut method for finding the cube of a two digit number. कोई शॉर्टकट नहीं है ये, मैं आपको बता दूं, कोई शॉर्टकट नहीं है, बस बोलने की बात है, सिखा देते हैं बस आपको, कोई शॉर्टकट नहीं है, ठीक है। और इसके बारे में ज्यादा बातें नहीं करेंगे, बहुत आसान है, ठीक है। ए प्लस बी का whole cube, A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube, ये बहुत बड़ी आइडेंटिटी होती है भैया। ए प्लस बी के होल Cube की आइडेंटिटी होती है। कौन सी आइडेंटिटी होती है भैया? A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. समझ में आ रही है? एक आइडेंटिटी है भैया ए प्लस बी के होल Cube की। तो अगर दोस्तों आपको 29 का Cube निकालने को बोला जाए, किसका Cube? 29 का Cube, 29 का Cube, तो क्या करना पड़ेगा मैं बताता हूं। आइडेंटिटी सबसे पहले पता होनी चाहिए, पति होनी चाहिए मतलब पता होनी चाहिए। अब क्या करोगे भैया, बड़ा सा डब्बा बनाओगे, ठीक बा। कोई काम का नहीं है मेथड, पर मैं बता देता हूं, कभी कभी शायद काम आ जाए, कभी कभी निकालने को बोल दे भैया, बहुत सारे बच्चों की बुक में होगा, ठीक है। अब क्या करो भैया, अब ब्रेक्स लगाओ। कितने ब्रेक्स लगाओगे आप? इस स्केल से लाइनें खींचिए, एक स्ट्रेट खींचेंगे, इसे थोड़ा सा ऐसा हो जाता हूं मैं, एक, क्या बात है, थोड़ा सा गैप देंगे, दो, थोड़ी सी टेढ़ी हो जाए तो प्लीज काम चला लीजिएगा, तीन, सही बात है सर। क्या बराबर करना है? नहीं नहीं नहीं, डायग्राम से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलो बहुत अच्छा। अब क्या करोगे भैया, यहां पे आप लिख दो ए Cube, ठीक बा, समझ में आ रहा है? यहां पे आप क्या लिख दो, three A square B, identity याद होनी चाहिए, ठीक है। यहां पे क्या लिख दो, थ्री ए बी स्क्वायर, और यहां पे क्या लिख दो, बी Cube. समझ में आ रहा है सर ये ए और बी है क्या? अरे 29 का Cube निकालना मतलब क्या, 29 इंटू 29 इंटू 29। अब आप ऐसे करोगे ना, इसको 29 इंटू 29 करोगे, जो आंसर आएगा उस आंसर को फिर से 29 से मल्टीप्लाई कर दोगे। यही तो मतलब होता है 29 के Cube निकालने का, है ना, तीन बार 29 को मल्टीप्लाई करना। लेकिन वो ना करना पड़े इसलिए मैं आपको ये मेथड सिखा रहा हूं। क्या मेथड है? ये डब्बा बनाया, चार हिस्सों में बांटा, आइडेंटिटी के चार पार्ट्स चार टर्म्स लिख दिए, ठीक है। अब ए बी क्या है सर? ए बी कुछ नहीं भैया, ए की वैल्यू टू और बी की वैल्यू थ्री, सॉरी बी की वैल्यू नाइन। समझ में आ रहा है सर ये कैसे टू और नाइन कैसे? अरे ये जो पहला है ना इसको ए की वैल्यू ले लो, और जो बाद में है ना इसको बी की वैल्यू ले लो। समझ आ रहा है? क्लियर? मैं फिर से बता रहा हूं, कोई काम का मेथड नहीं है, पर कभी कभी पूछ लेते हैं, ठीक है। हाँ यार करते हैं। अब ए की वैल्यू टू, तो टू का Cube, टू का Cube कितना होगा दोस्तों? Eight. Two into two into two कितना भैया? यहां पे चलो मैं लिख देता हूं टू का Cube. यहां पे क्या सारी वैल्यूज पहले मैं डाल देता हूं। थ्री इंटू ए का स्क्वायर मतलब क्या, टू का स्क्वायर इंटू बी, बी मतलब क्या नाइन, ठीक है दोस्तों। सारी वैल्यूज डाल रहा हूं, बस घबराने की जरूरत नहीं है कि सर ये क्या कर रहे हो अटपटा सा भैया, अरे बहुत जल्दी हो जाएगा। ये हो गया नाइन का Cube. बातें क्लियर है? देखो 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 देखो, छोटा तो है थोड़ा सा वैसे। चलो यार टू का Cube कितना हो गया दोस्तों, एट हो गया। थ्री इंटू टू का स्क्वायर कितना होता है भैया, टू का स्क्वायर होता है फोर, टू का स्क्वायर मतलब क्या, two into two, two into two four हो गया, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व इंटू नाइन कितना होता है, वन जीरो एट। कितना होता है, वन जीरो एट। आप इधर लिख दो, क्लियर है? ठीक है भैया। थ्री टू जा सिक्स, नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन नाइन जा eighty one, eighty one into six, eighty one into six कितना होता है, कर लो बगल में, एटी सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स एट जा फोर्टी एट, कितना आ गया भैया, फोर एटी सिक्स। बस मल्टीप्लाई करके लिख रहे हैं। नाइन का Cube कितना होता है भैया, सेवन ट्वेंटी नाइन। सर ये Cube याद कैसे है आपको? आप लोग को दोस्तों दस तक के Cube याद होने चाहिए, काम आते हैं, काम आते हैं, ठीक है। अभी एक काम करना, क्लास खत्म होने के बाद कुछ क्वेश्चंस निपटा लेना जो होमवर्क दूंगा, ठीक है। उसके बाद वन से लेके टेन तक के Cube याद कर लेना। अगर कोशिश करो पंद्रह तक याद हो जाए तो आपका भला। अरे किसी को सौ तक याद करना तो कर लो, काम नहीं आता। बीस तक पंद्रह तक काम आ जाता है, ठीक है। हाँ यार ठीक है, सेवन ट्वेंटी नाइन होता है ना। अब भाई बहुत बढ़िया, आगे करते हैं। अब क्या करना है, बहुत ध्यान समझना। ये नाइन को दोस्तों इधर ही छोड़ा, ये नाइन को इधर ही छोड़ा, ठीक है, इसको रखा, इसको रखेंगे, इसको आंसर में रखेंगे। सेवेंटी टू को इधर लेके आएंगे, ठीक बा। सेवेंटी टू को इधर लेके आए, प्लस कर दिया, कितना आ रहा है भैया सेवेंटी टू प्लस करके, टू प्लस सिक्स हो गया एट, सेवन प्लस एट कितना हो गया फिफ्टीन, ये हो गया फाइव। अब क्या करा भैया, अब ये इसको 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 ऐसा रखा, ठीक है, इसको ये जो यूनिट्स डिजिट होती है ना उसको रखेंगे, उसको रखेंगे अपने पास। फिफ्टी फाइव को कहां लेके जाएंगे भैया, फिफ्टी फाइव को इधर लेके जाएंगे। आप I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। फिफ्टी फाइव को इधर लेके गए तो बहुत अच्छे भैया, बीलू से करेंगे, 55 इधर आके प्लस हो गया, 8 प्लस 5 कितना होता है 13, ये कितना हो गया 5 प्लस 1 6, ये हो गया 1, ठीक है। अब क्या करेंगे भैया, इसको यहां पे रखेंगे, ठीक, इसको यहां पे रखेंगे। 16 को कहां ले जाएंगे, इधर ले जाएंगे। 16 यहाँ पे प्लस कर दिया, 16 प्लस 8 कितना होता है, 6 प्लस 8 हो गया 14, ये हो गया 2, ठीक है। अब यहां पे दोस्तों, यहां पर इधर जाने के लिए तो बचा ही नहीं, तो यहां पे दोनों को रखेंगे। समझ में आ रहा है सर, रख के करेंगे क्या? अरे आंसर यही है 2 4 3 8 9। क्या आंसर है भैया? इसका आंसर है, यहां पे लिख देता हूं मैं, इसका आंसर है 2 4 3 8 9। आप चाहो तो शक है तो सॉल्व करके देख लो कि 29 into twenty nine into twenty nine कितना होता है, इतना ही आएगा 2 4 3 8 9। मैं एक बार करके भी देख लेता हूं भैया, कुछ गलत तो नहीं करा मैंने। 2 4 3 8 9, calculator, discipline tool, math calculator, है ना। थर्ड कितना है 29, 29 into twenty nine into twenty nine is equals to 2 4 3 8 9। बच गए। I hope दोस्तों आप लोग को मेथड समझ में आ गया होगा कि करना क्या है। उधर ले जाना है भैया, यूनिट्स प्लेस को अपने पास रखना है, अपने जेब में रखना है और बाकी को उधर खिसकाते जाना है, खिसकाते जाना है, ऐड करके जो लास्ट में बचा वही हमारा आंसर होगा। आइडेंटिटी याद होनी चाहिए, ए प्लस बी का होल Cube होता है a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, ठीक है। ये आइडेंटिटी आप लोग नाइन्थ में पढ़ोगे, मिलोगे मुझसे शायद, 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 मतलब डिपेंड करता है आप लोगों पे। एनीवे यार आगे चलते हैं। अच्छा अब एक क्वेश्चन आप लोग को होमवर्क दे रहा हूं, ये आगे टॉपिक में बढ़ने से पहले मुझे आप लोग 41 का Cube निकाल के बताना इसी मेथड से। ऐसे मत करना कि 41 इंटू 41 इंटू 41 कर दिया, वो तो कोई भी कर देगा ना। इस मेथड से एक बार करके देखना, ठीक है, जो मैंने बताया अभी 41 का Cube. I hope आप लोग आंसर करोगे। अगले टॉपिक में चलते हैं, लास्ट सेकेंड टॉपिक है which is क्या, the cube root of a number x. Cube root का मतलब क्या होता है, ठीक है यार, हम लोगों ने स्क्वायर रूट पढ़ा था, ठीक है, हम लोगों ने Cube पढ़ लिया। होता क्या है ना, जो Cube करना होता है ना, किसी नंबर का जो Cube करना होता है ना, उसका जस्ट उल्टा प्रोसेस Cube root होता है। Cube करने का जस्ट उल्टा प्रोसेस Cube root होता है। Cube करने का जस्ट उल्टा प्रोसेस Cube root होता है। कहने का मतलब क्या, एक एग्जांपल के तौर पे दोस्तों बताता हूं। 8 का Cube हमें पता है कितना होता है भैया, 512, आप निकाल के देखना, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि 512 का Cube root क्या होगा, 512 का Cube root क्या होगा, Cube root, तो आप क्या बोलोगे, 8। समझ में आ रहा है? 8 का Cube 512 होता है, 512 का Cube root 8 होता है, 8 का Cube 512 होता है, 512 का Cube root 8 होता है। समझ आ रहा है? एक और एग्जांपल लेते हैं। 4 का Cube 64 होता है, लेकिन 64 का Cube root 4 होता है, 64 का Cube root 4 होता है। अब इसके बारे में और बातें कर लेते हैं, जरा पहले डेफिनेशन पढ़ते हैं दोस्तों। The cube root of a number x, कोई नंबर x है, अगर मुझे उसका Cube root निकालना है, जैसे कि अभी 512 का निकालना था, 64 का निकालना था, राइट। अगर मुझे किसी नंबर x का Cube root निकालना है तो उस नंबर का Cube root क्या होगा, is that number whose cube is x.
कुछ ऐसे शायद पल्ले नहीं पड़ेगा, तो जो मैंने बताया ना वो समझ लो, ठीक है। अच्छा बाय द वे ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, Cube root को लिखते कैसे, स्क्वायर रूट को ऐसे लिखते हैं, स्क्वायर रूट को ऐसे लिखते हैं। मान लो अगर मुझे 512 का स्क्वायर रूट निकालना है तो उसको मैं ऐसा लिखूंगा, बात सही है, है ना। अगर मुझे 64 का स्क्वायर रूट निकालना है तो उसको मैं ऐसे लिखूंगा, राइट। लेकिन Cube root को कैसे लिखता हूं, Cube root को मैं ऐसा लिखता हूं, भाई स्क्वायर रूट वाला साइन रहता है, बस ऊपर यहां पे थ्री लग जाता है, उससे ये समझ में आता है कि भैया Cube root निकालना है, ठीक है। Cube root निकालने का मतलब क्या, Cube root निकालने का मतलब क्या, एक ऐसा नंबर निकालना जिसको आप तीन बार मल्टीप्लाई करो, या एक ऐसा नंबर निकालना जिसका Cube ये नंबर होगा, जिसका Cube ये नंबर होगा, ठीक है। ये इसका साइन है। I hope आप लोग को बातें समझ में आ गई होंगी। फॉर एग्जाम्पल अब देखो, आप लोगों से बोला जाएगा Cube root ऑफ 512 निकालो, तो आपको एक ऐसा नंबर निकालना है, पहले समझ लो फिर मैं करना सिखा दूंगा, पहले समझ लो क्या। अगर आपको Cube root ऑफ 512 निकालने को बोल रहे हैं, सुनना सुनना, ठीक है, अगर आपको Cube root ऑफ 512 निकालने को बोल रहे हैं, इसका मतलब आपको एक ऐसा नंबर सोचना है या निकालना है जिसका Cube 512 होता है, ठीक है। अगर आपको Cube root ऑफ 1000 निकालने को बोल रहे हैं तो आप लोगों को एक ऐसा नंबर निकालना है जिसका Cube 1000 होता है। अगर आप लोग को Cube root ऑफ 1728 निकालने को बोल रहे हैं तो आप लोगों को एक ऐसा नंबर निकालना है जिसका Cube 1728 होता है, जिसको आप तीन बार मल्टीप्लाई करो तो 1728 आ जाए। समझ आ रहा है? और ऐसे नंबर्स कैसे निकालेंगे वो मैं सिखा दूंगा, मैं डायरेक्ट बता देता हूं। ऐसा कौन सा नंबर है जिसका Cube 512 होता है, वो है 8। तो इसीलिए Cube root ऑफ 512 का आंसर होता है 8, ठीक है। अच्छा ये 3 ऊपर लिखा है ना, कंफ्यूज मत होना, ये 3 थोड़ा सा ऊपर लिखा हुआ है, है ना बच्चों, क्लियर है? ये ऐसे लिखा हुआ है ना, ऐसे, ये बहुत बढ़िया। हाँ, एक ऐसा नंबर जिसका Cube 1000 होता है वो होता है 10, 10 का Cube 1000 होता है, और 12 का Cube मतलब 12 इंटू 12 इंटू 12 होता है 1728। इसका मतलब दोस्तों Cube root ऑफ 5128, Cube root ऑफ 1010, Cube root ऑफ 1728, 12। आई होप आप लोग को बातें क्लियर होंगी, ठीक है। आगे चलते हैं, इस पे कुछ बातें करते हैं। इवैल्यूएट, हमको इसका Cube root निकालना है। मैंने क्या बताया, आप लोग 1 से लेके 10 तक के क्यूब्स याद कर लो, ठीक है। चलो मैं आप लोग को जल्दी से लिख भी देता हूं, बहुत फटाफट। 1 का Cube होता है दोस्तों 1, 2 का Cube होता है दोस्तों 8, 3 का Cube होता है दोस्तों 27, याद कर लो, तुरंत ही याद कर लो। 4 का Cube होता है दोस्तों 64, 5 का Cube होता है दोस्तों 125, ठीक है। एक लाइन बनाइए जल्दी से, सीधी बन रही है, क्या बात है। हाँ, 6 का Cube होता है दोस्तों कितना होता है 216, ठीक है। 7 का Cube होता है दोस्तों 343, ठीक है। 8 का Cube होता है दोस्तों 512, 9 का Cube होता है दोस्तों 729 और 10 का Cube होता है दोस्तों थाउजेंड। आई होप आप लोग को बातें क्लियर होंगी, ठीक है। टेन तक के क्यूब्स याद कर लो, ठीक है। अब उससे आसानी क्या होगी, ऐसे क्वेश्चंस करने में मदद होगी। अगर नहीं भी बनेगा तो मैं करना सिखा दूंगा, प्रोसेस बता दूंगा। Cube root ऑफ 216, पहले मतलब क्लियर होना चाहिए। हम लोग करने लग जाते हैं, बहुत सारे बच्चे करने लग जाते हैं, लेकिन सुनो, आंसर निकालने से मुझे मतलब नहीं है। मैं अभी नाइन्थ और टेंथ में भी जब आप मुझसे मिलोगे ना, मेरे को आंसर से मतलब नहीं है। मुझे मतलब है कि आपको क्या आंसर निकालने की जो प्रोसेस है वो ढंग से आती है, आंसर निकालने का मतलब क्या है वो ढंग से आता है, क्वेश्चन का मतलब क्या है वो ढंग से आता है। अगर वो आ गया ना तो आंसर आ जाएगा यार, आ जाएगा आंसर। और कभी गलत आएगा तो मैं हूं ना। आप लोग प्रोसेस को समझो, किसी को समझाना आना चाहिए कि cube root ऑफ 216 का मतलब क्या होता है। मतलब आप किसी से पूछना जिसको इसका आंसर निकालना आता है, लेकिन वो मतलब नहीं समझा पाएगा। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। तो इसका मतलब दोस्तों ये है, एक ऐसा नंबर निकालना जिसका Cube 216 है, एक ऐसा नंबर निकालना जिसका Cube 216 है। अब सीखो कैसे निकालते हैं। बहुत अच्छे भैया, 216 प्राइम फैक्टराइजेशन करना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। टू वन जा टू, जीरो क्योंकि दो नंबर, टू एट जा सिक्सटीन, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री वन जा three. I hope prime factorisation अब आप समझ गए होगे, फटाक से कर दिया मैंने, ठीक है। अब क्या करो भैया, इसको यहां पे लिख दो। तो two one six is equals to क्या आ गया, two into two into two into two into three into three. बहुत सारे बच्चों को बन गया होगा, बहुत सारे बच्चों को बन गया होगा भैया, ठीक है। मैंने क्या बोला था, अगर आपको इसका Cube root निकालना है तो कुछ नहीं, आप प्लीज आ जाइए। हाँ ठीक है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, ट्रिपलेट्स बन रहे हैं, ट्रिपलेट्स बन रहे हैं मतलब क्या, ये एक Perfect cube है। Perfect cube मतलब क्या, आप इसको किसी नंबर का Cube लिख सकते हो, आप इसको किसी नंबर का Cube लिख सकते हो। वो नंबर होगा क्या, वो मुझे पता करना है। Cube root निकालने का मतलब ही होता है वो नंबर पता करना है जिसका Cube 216 हो, ठीक है। और वो नंबर क्या है, यहां से आप बस क्या लिख लो, एक टू निकाल लो, यहां से आप एक थ्री निकाल लो, इन्हीं को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर क्या आएगा, सिक्स। इसका मतलब 216 का Cube root है सिक्स। I hope आप लोग को बातें समझ में आ गई होंगी। आप करके भी देख सकते हो दोस्तों, सिक्स का Cube 216 होता है। और अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया भी, आप चाहो तो याद भी कर सकते हो। बहुत छोटी छोटी सी चीजें, ठीक है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन दिया था मैंने, आगे चलते हैं। 2744 का Cube root निकालना है सर, वही करेंगे फटाक से, 2744, ठीक है। टू के टेबल में आ जाएगा ना दोस्तों, यूनिट्स प्लेस में इवन नंबर है। टू वन जा टू, आगे सेवन तो नहीं आता, टू थ्री जा सिक्स आता है, वन, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर। यार ये आ रहा होगा ना, मतलब ये मैं इधर देख के कर रहा हूं, इसका मतलब मैं कॉन्फिडेंट हूं आप पर कि आप लोग कर लोगे, आपको आता होगा, है ना। अगर नहीं भी आता देखो, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन आगे बढ़ा थर्टीन तो नहीं आता, वन आगे बढ़ा तो वन आगे बढ़ा तो सेवनटीन, टू एट जा सिक्सटीन, सिक्सटीन सेवनटीन ही तो वन आगे बढ़ा फिर से तो टू सिक्स जा ट्वेल्व।
समझ में आ रहा है? बढ़िया। टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स। थ्री फोर्टी थ्री किसकी टेबल में आता है? सेवन की टेबल में आता है। ये थोड़ी बहुत चीजें याद होनी चाहिए, डिविजिबिलिटी टेस्ट याद होने चाहिए, ठीक है। सेवन की टेबल में आ जाएगा तो ये कितना होता है भैया? सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन वन जा सेवन। आई होप आप लोग को बातें क्लियर होंगी, क्लियर, क्रिस्टल क्लियर, ठीक है भैया। हाँ, तो अब हम क्या लिख सकते हैं टू सेवन फोर फोर को दोस्तों? टू सेवन फोर फोर को सर हम लिख सकते हैं two into two into two into seven into seven into seven, ठीक है, बढ़िया। अब क्या भैया, ट्रिपलेट्स बन गए, इसका मतलब क्या है? ये एक Perfect Cube है, ये एक Perfect Cube है, मतलब ये किसी नंबर का Cube है, और वो नंबर क्या है? एक है टू, एक है सेवन, दोनों को मल्टीप्लाई करा, आंसर कितना आया? फोर्टीन। इसका मतलब टू सेवन फोर फोर का Cube root है फोर्टीन। आई होप आप लोग को बातें समझ में आ गई होंगी। इसका मतलब क्या, फोर्टीन इंटू फोर्टीन इंटू फोर्टीन क्या होगा? टू सेवन फोर फोर। अगर शक हो तो डिसिप्लिन टूल में जाके, मैथ में जाके, कैलकुलेटर में जाके fourteen into fourteen into fourteen is equals to two seven four four आ रहा है। आई होप आप लोग को बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों। Which of the following number is a perfect cube? अब ये एमसीक्यू है, क्या एमसीक्यू? चार ऑप्शंस दिए हुए हैं आप लोग को। Which of the following number is a perfect cube? इनमें से कौन सा number, which of the following, which of the following number is a perfect cube आप लोगों से पूछा है। तो इनमें से कौन सा नंबर Perfect Cube होगा सर, जिसको मैं product of products of triplets of equal factors लिख सकता हूं, वो नंबर क्या होगा? Perfect Cube होगा। तो ये एमसीक्यू वाले क्वेश्चन तो बहुत जल्दी करे जाते हैं। अच्छा बाय the way, क्या देख के आंसर बता सकता है कोई मुझे? क्या देख के आंसर बता सकता है? हमको बस ये देखना है दोस्तों, क्या ये किसी नंबर का Cube होगा, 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 इन चारों में से कोई एक ही होगा। वैसे शायद देख के समझ में आ रहा होगा, इतनी सारी क्लास कर ली तो शायद देख के समझ में आ रहा होगा कि सर टू वन सिक्स सिक्स का Cube होता है, इसका मतलब टू वन सिक्स एक Perfect Cube है, मतलब हमारा सही आंसर क्या है ये। अच्छा, जिसको नहीं समझ में आया कि सर ने क्या कर दिया, तो स्टार्टिंग में बताए थे प्राइम फैक्टराइजेशन करिए। जब आप सबका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो आप देखेंगे, आप पाएँगे कि इसमें ट्रिपलेट्स बन रहे होंगे, इसमें और इसमें ट्रिपलेट्स नहीं बन रहे होंगे। ठीक, चलो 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 आगे चलते हैं भैया। By what least number should 648 be multiplied to get a perfect cube? ऐसा सेम क्वेश्चन, ऐसा सेम क्वेश्चन हम लोगों ने करा हुआ है। कहां करा हुआ है भैया, कहां करा हुआ है? अरे आ जाओ, अरे कहां गए? हाँ हाँ ये रहा भैया। What is the smallest number by which इसको मल्टीप्लाई करें तो Perfect Cube बन जाए। ये नंबर पहले से Perfect Cube नहीं था, इसमें कुछ मल्टीप्लाई करना था। क्या मल्टीप्लाई करना पड़ा सर? सेवन, है ना, क्योंकि सेवन का ट्रिपलेट नहीं बन रहा था। यहां पे भी दोस्तों यही पूछा है। क्या पूछा है यहां पे भैया? आ जाइए प्लीज, कहां गए आप? हाँ ये रहा है ना।
अरे ये नहीं, ये रहा, ठीक है। तो बाय व्हाट लीस्ट नंबर इतना इतना number should be multiplied to get a perfect cube. कौन से लीस्ट नंबर से हम इस 648 को मल्टीप्लाई करेंगे एक Perfect Cube बन जाए? क्या आप लोग करके दिखाओगे मुझे? क्या मैं कर दूं? चलो थोड़ा बहुत कर देता हूं आप लोग के लिए, जरा देखिएगा, जरा देखिएगा। 648 पक्के से Perfect Cube तो नहीं है सर। ये कैसे समझ में आया कि Perfect Cube नहीं है? अरे क्योंकि कुछ मल्टीप्लाई करूंगा तो जाके Perfect Cube बनेगा, पहले से Perfect Cube नहीं है। अगर पहले से होता तो वो लीस्ट नंबर जो मल्टीप्लाई करना होता वो क्या होता है? वन। हम्म, ठीक है, ठीक है, ठीक है। टू थ्री जा, टू टू जा, टू फोर जा, टू वन जा, वन भैया, टू सिक्स जा, टू टू जा, टू एट जा, टू वन जा, थ्री ट्वेंटी सेवन जा, क्या बात है, थ्री नाइन जा, थ्री थ्री जा, थ्री वन जा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ठीक बा, क्या कर सकते हैं भैया आप 648 को क्या लिख सकते हैं? 648 को लिख सकते हैं two multiplied by two multiplied by two into three into three into three into three. मैंने कुछ गलत तो नहीं करा? ठीक बा, सब सही है ना भैया? Three two four, one six two, eighty one, twenty seven, भाई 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 ठीक है, सही है, सही है। चेक कर रहे थे भैया खुद को, है ना, खुद को चेक करना होता है ना। अच्छा, क्या ये Perfect Cube है सर? नहीं है सर, इसका तो ट्रिपलेट बन गया सर, इसका भी एक ट्रिपलेट बन गया सर, ये थ्री बेचारा अकेला छूट गया। थ्री का ट्रिपलेट बनने के लिए सर दो बार थ्री और होना चाहिए, मतलब मल्टीप्लीकेशन में क्या होना चाहिए दोस्तों, यहां पर थ्री इंटू थ्री और होना चाहिए, तब जाके ये Perfect Cube बनेगा। तो वही तो करना है, कुछ नंबर्स खुद से मल्टीप्लाई करने हैं तब जाके ये Perfect Cube बनेगा। और वो कौन सा नंबर है? Three into three, three into three, three into three, मतलब क्या नाइन। मतलब आपका ऑप्शन क्या हो गया? C, option number C. Clear है, समझ आ रहा है? तो आप देखोगे दोस्तों कि जब आप इसमें थ्री इंटू थ्री मतलब नाइन, मतलब सिक्स फोर्टी एट में जब आप नाइन मल्टीप्लाई कर दोगे तो जो आंसर आएगा वो एक Perfect Cube होगा। क्यों? क्योंकि उस नंबर को आप किसी दूसरे नंबर का Cube लिख सकते हो। ठीक है, ठीक है, चलो यार आगे चलते हैं। क्या बात है भैया, क्या बात है। Cube root थ्रू एस्टिमेशन, क्या करना है भैया? Cube root निकालना एस्टिमेशन करके। मतलब अभी Cube root निकालना सीखा, कैसे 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 सीखा sir? Prime factorisation. Sir prime factorisation करा और वो product of triplets of equal factors बनाए, ट्रिपलेट को एक लिखा, ट्रिपलेट को एक लिखा, ट्रिपलेट को एक लिखा, जो मल्टीप्लाई करके आंसर आया वही Cube root का आंसर। समझ में आया? Cube root मतलब क्या दोस्तों? एक ऐसा नंबर निकालना जिसका Cube, वो जो Cube root के अंदर नंबर लिखा हुआ है वो है। बहुत सारी बातें कर चुका हूं ऑलरेडी। अब क्या करना है दोस्तों? एस्टिमेट करना है। क्या करना है? एस्टिमेट। मतलब आप बिना प्राइम फैक्टराइजेशन करे, बिना प्राइम फैक्टराइजेशन करे, हाँ आप लोगों ने सही सुना, बिना प्राइम फैक्टराइजेशन करे हमें पता करना है कि ये जो नंबर है बड़ा सा बड़ा सा, ये किस नंबर का Cube होगा। क्या पता कर पाएंगे? कर तो सकते हैं, एक छोटी सी चीज पता होना चाहिए, और वो चीज क्या है सर? छोटी बोल के, अरे छोटी गंगा बोल के नाले में कुदा दिया, डायलॉग याद आया? हाँ नहीं नहीं नाले में नहीं कुदाए हैं भैया, छोटा बोल के थोड़ा बड़ा दे दी है, जरा देख लो क्या है, बहुत आसान है, नहीं भी याद रखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करो, आप लोग कोई काम आएगा। Number ending in one has a cube root ending in one, ठीक है। अगर कोई नंबर है जिसका Cube root निकालने जा रहे हो, क्या अगर कोई नंबर है जिसका आप Cube root निकालने जा रहे हो, उस Cube root में लास्ट में वन आता है, तो उसका Cube root का आंसर भी क्या होगा, वन, मतलब वन आएगा उसके लास्ट में आंसर, ठीक है। फिर से बताता हूं, number ending in two has a cube root ending in eight. मान लो, मान लो कोई नंबर है, मान लो कोई नंबर होगा, रैंडमली ले रहा हूं, रैंडमली थ्री सेवन सरो थ्री टू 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 ले लेता हूं। अगर मैं इसका Cube root निकालने जा रहा हूं, अगर मैं इसका Cube root निकालने जा रहा हूं तो जाहिर सी बात है कोई आंसर आएगा, कुछ तो आंसर आएगा। अगर ये Perfect cube होगा तो, अगर ये Perfect cube होगा तो ही Cube root आएगा ना। अगर ये Perfect cube मतलब क्या, ये किसी नंबर का Cube होगा तो ही तो Cube root आएगा। हाँ तो मैं मान के चल रहा हूं, ये पक्के से नहीं है मुझे पता, बट मैं मान के चल रहा हूं ये जो नंबर है, ठीक है, अगर मुझे इसका Cube root निकालना है, ठीक है, इस नंबर के लास्ट में क्या आ रहा है, टू आ रहा है, तो जो इसके Cube root का आंसर आएगा ना दोस्तों, जो इसके Cube root का आंसर आएगा उसके लास्ट में भी क्या होगा, उसके लास्ट में क्या होगा, एट होगा। समझ में आ रही है बातें? फिर से बता, number ending in two has a cube root ending in eight. समझ में आ रहा है? वैसे क्या लिखा हुआ है, number ending in three has a cube root ending in seven. कोई नंबर होगा, मान लो यहां पे अगर थ्री लिखा होता, मान लीजिए दोस्तों अगर यहाँ पे थ्री लिखा होता तो जो इसके Cube root का आंसर होता ना, उसके वो जो एंड हो रहा होता ना, उसे Cube root का आंसर वो सेवन से एंड हो रहा होता, ठीक है। मान लो number ending in four has a cube root ending in four. कहने का मतलब क्या दोस्तों, मान लो कोई नंबर है, मान लो 174, रैंडमली ले रहा हूं, रैंडमली ले रहा हूं, ठीक है। ये नंबर कहां से एंड हो रहा है, फोर से, तो जो इसके Cube root का आंसर होगा ना, जो उसके Cube root का आंसर होगा वो भी फोर से एंड होगा। समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है? या आपको ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं होती है, अगर आप थोड़ा बहुत करते भी जाओगे ना तो आपको अपने आप ये चीजें याद हो जाएंगी, ठीक है। वैसे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, number ending in five has a cube root ending in five. अगर कोई नंबर है उसका आप Cube root निकालने जा रहे हो जिसके लास्ट में फाइव लिखा है, तो उसका Cube root के आंसर के लास्ट में भी फाइव आएगा। अगर कोई नंबर है जिसका आप Cube root निकालने जा रहे हो उसके यूनिट्स प्लेस में सिक्स लिखा है, तो उसको जो Cube root का आंसर होगा उसके यूनिट्स प्लेस में भी सिक्स होगा। अगर कोई नंबर है जिसके यूनिट्स प्लेस में सेवन लिखा है, अगर आप उसका Cube root निकालने जा रहे हो तो जो उसका Cube root का आंसर होगा उसके यूनिट्स प्लेस में थ्री होगा। समझ में आ रहा है? अगर कोई नंबर है उसका आप Cube root निकालने जा रहे हो जो एंड हो रहा है एट से, मतलब उसकी यूनिट्स प्लेस एट है, तो जो उसका आंसर आएगा Cube root का उसकी यूनिट्स प्लेस क्या, उसकी यूनिट्स प्लेस क्या होगी, टू होगी। वैसे ही नाइन की क्या होगी, नाइन होगी, और जीरो की क्या होगी, जीरो होगी। इस टेबल को आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। इस टेबल को इस्तेमाल करके दोस्तों हम लोग एस्टिमेशन करेंगे। अब एस्टिमेशन कैसे करेंगे, सुनना, प्राइम फैक्टराइजेशन इतने बड़े नंबर का नहीं करना पड़ेगा, देखना कैसे, ठीक है। एस्टिमेशन बस सिखा दे रहा हूं आप लोग के एनसीईआरटी में दिया हुआ है, इसे कोई काम का नहीं है, ये कोई काम का नहीं है, ठीक है। Eight five seven three seven five, चलो देखो जरा।
इसको तीन तीन के ट्रिपलेट्स में बांट लो, तीन तीन के ग्रुप्स में बांट लो। समझ में आया? Three seven five eight five seven, ठीक है। अब क्या है भैया, थ्री सेवन फाइव हमको करना क्या है, हम लोग को Cube root निकालना है eight five seven three seven five का, ठीक है। ये जो Cube root हमको निकालना है, इसके यूनिट्स प्लेस में क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है। ये जो Cube root हम लोग को निकालना है, इसके यूनिट्स प्लेस में फाइव आ रहा है। एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा, कर देना, समझ में आ रहा है, कर देना, बता देना, ऐसा समझ में आ जाएगा, फाइव वाला ही आएगा शायद, ठीक है। Cube root के लास्ट में फाइव आ रहा है, यूनिट्स प्लेस में फाइव आ रहा है। हमने यहां पे क्या पढ़ा दोस्तों, अगर यूनिट्स प्लेस में फाइव है तो उसके Cube root के आंसर में भी फाइव होगा, ठीक है। अगर यूनिट्स प्लेस में फाइव है तो उसके Cube root के आंसर में भी फाइव होगा। मतलब कहने का मतलब क्या, इसके Cube root के आंसर में पक्के से फाइव होगा। समझ में आ रहा है, इतनी बात क्लियर हो रही है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, यहां वाला नंबर ढूंढना है। वो कैसे मिलेगा, वो हमको 857 से मिलेगा। कैसे मिलेगा, 857 से। भैया 375 तो यूज कर लिया, अब 857 यूज करना है। फिर से बताता हूं भैया, 375 यूज कर लिया, अब 857 यूज करना है, ठीक है। सुनना बहुत ध्यान से, 857 का क्या करेंगे, अब हमको ये देखना है दोस्तों, हम लोग को यहां पे जाना पड़ेगा, 857, 857 यहां पे हम लोग को ये याद होना चाहिए एस्टिमेशन करने के लिए। 857 कौन कौन से नंबर्स के बीच में आएगा, अगर आप ध्यान से देखोगे तो इन दोनों के बीच में आएगा, 729 और 1000 के बीच में आएगा 857, और 729 किसका Cube है, 9 का Cube, और, अ, 1000 किसका Cube है, 10 का Cube. मतलब कहने का मतलब दोस्तों, कहने का मतलब दोस्तों, ये जो 857 है ये किस किस के क्यूब्स के बीच में है भैया, 9 का Cube और 10 का Cube. समझ में आ रहा है, जो 857 है ये इसके बीच में भैया, 9 का Cube और 10 का Cube. अरे आप प्लीज मिट जाइए, समझ में आ रहा है, इसके बीच में बेचारा फंस गया, ठीक है। अब आप क्या करोगे, बहुत आसान है, आप इस 9 को उठा लो। किसको उठा लो आप, 9 को। क्यों? क्योंकि आप छोटा वाला नंबर उठा लोगे। ये जो नंबर होगा ये जिस भी क्यूब्स के बीच में होगा उसका आप छोटा वाला नंबर उठा लो, 9, और यहां पे क्या आ जाएगा आपका 9। समझ में आ रहा है? And this is your answer, ये आपका आंसर है। इसको बोलते हैं एस्टिमेशन करना, दिमाग लगा के, बिना प्राइम फैक्टराइजेशन के। और आप चेक भी कर सकते हो कैसे, डिसिप्लिन टूल में गए, मैथ में गए, कैलकुलेटर निकाला, क्या करा भैया, 95 into 95 into 95 is equals to 857375, 857375। I hope आप लोग को बातें समझ में आई, आई होंगी। दो चीजें पता होनी चाहिए, एक क्या, एक ये, ठीक है, एक ये चीज पता होना चाहिए, काम नहीं आएगा, एक आध क्वेश्चन मैं एग्जाम में आ जाएगा, बन जाएगा, मैं बता रहा हूं, ठीक है। ये याद होना चाहिए, मोस्टली आपको 5 का आ सकता है या फिर ये 8 या 9 का आ सकता है, ठीक है। आगे देखते हैं, ठीक है। और क्या पता होना चाहिए, वो जो 1 से लेके 10 तक के क्यूब्स, फिर से बता देता हूं, जो भी नंबर होगा राइट साइड से तीन तीन के पेयर्स में बांटो, पेयर्स नहीं, तीन तीन के ट्रिपलेट्स में बांटो, तीन तीन के ग्रुप्स में बांटो। इसको तीन के ग्रुप में बांटा, इसको तीन के ग्रुप में बांटा। अब इसको देखा, इसके लास्ट में फाइव आ रहा है, इसके लास्ट में फाइव आ रहा है। अगर इसका मैं Cube root निकालने की कोशिश करूंगा तो अगर इसका Cube root निकालूंगा लास्ट में फाइव आ रहा है तो इसे Cube root के आंसर में भी फाइव आएगा। समझ में आ रहा है? तो आंसर में मैंने क्या लिख दिया, फाइव लिख दिया। ठीक है, बचा क्या, एट फाइव सेवन। अब एट फाइव सेवन क्या देखा भैया, वन से लेके टेन तक के कौन से क्यूब्स के बीच में आता है? यह आता है नाइन के Cube और टेन के Cube के बीच में, नाइन के Cube और टेन के Cube के बीच में आता है भैया, यही मतलब है ना, नाइन के Cube से बड़ा और टेन के Cube से छोटा होता है। ठीक है, तो ये जिससे बड़ा है या फिर इन दोनों में से जो छोटा नंबर है उसको आप यहां पे लिख लो। मोस्ट प्रोबेबली हर केस में यही आपका आंसर होगा, नाइंटी फाइव का Cube. अब कहने का मतलब बस ये है भैया कि cube root of cube root of eight five seven three seven five, eight five seven three seven five is ninety five, या फिर नाइंटी फाइव का cube is equals to eight five seven three seven five. I hope आप लोगों को बातें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, आगे चलते हैं भैया। ठीक है भैया, ये भी समझ गए भैया। अब आगे क्या दिया हुआ है, आगे क्या दिया हुआ है, एस्टिमेट Cube root ऑफ इतना और इतना। ठीक है, इन दोनों में से कोई एक मैं करूं, कोई एक आप करोगे, कोई दिक्कत तो नहीं है भैया। एस्टिमेट करना है बस, एस्टिमेट करना है बस, एस्टिमेट। ठीक है, वन सेवन फाइव सेवन सिक्स मैं कर दूं कि फोर नाइन वन थ्री मैं कर दूं? आ, मेरे ख्याल से आप ये वाला कर लोगे। अच्छा बाय द वे पेयर ऐसे बनाना ना, ट्रिपलेट ऐसे, ग्रुप ऐसे बनाना, एक और दो। ठीक है, चलो थोड़ा सा बता देता हूं। Five seven six, five seven six भैया, इसका Cube root निकालना है, मतलब क्या ये निकालना है, one seven five seven one, हाँ वन सेवन फाइव सेवन सिक्स ये निकालना है भैया। और यहां पे क्या निकालना है, यहां पे निकालना है Cube root ऑफ दोस्तों फोर नाइन वन थ्री, ये निकालना है भैया, है ना। एस्टिमेशन से, प्राइम फैक्टराइजेशन से तो कोई भी कर लेगा, एस्टिमेशन मतलब जल्दी करेंगे, है ना। लास्ट में क्या आ रहा है भैया, इसको ट्रिपलेट्स में अगर ब्रेक करेंगे तो ट्रिपलेट्स में ब्रेक करा, लास्ट में सिक्स आ रहा है, यहाँ पे सेवनटीन आ रहा है। ठीक बा, ठीक है। फाइव सेवन सिक्स किसी Cube root जिसका आप Cube root निकाल रहे हो, अगर उसमें सिक्स आ रहा है तो उसके Cube root के आंसर में भी सिक्स आएगा। समझ में आ रहा है? तो इसके Cube root के आंसर में भी क्या आएगा दोस्तों, सिक्स। मतलब इसका जो आंसर दिख रहा होगा, इसका जो आंसर दिख रहा होगा वो कुछ सिक्स में दिख रहा होगा। यहां पे क्या आएगा, बचा क्या सेवनटीन। अब सेवनटीन कौन कौन से क्यूब्स के बीच में आता है सर? सॉरी सेवनटीन आता है टू के Cube, टू के Cube और थ्री के Cube के बीच में। सही बोल रहा हूं मैं? टू के Cube से बड़ा, थ्री के Cube से छोटा। भैया छोटा वाला नंबर कौन सा है, टू। अरे सेवनटीन टू Cube और थ्री Cube के बीच में आएगा ना, टू का Cube एट, थ्री का Cube ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन तो सेवनटीन से आगे निकल गया, टू का Cube एट सेवनटीन से छोटा है, टू को उठा लो, ट्वेंटी सिक्स इज योर आंसर. मतलब ट्वेंटी सिक्स का Cube ये नंबर होगा, या फिर इस नंबर का Cube root ट्वेंटी सिक्स होगा।
समझ में आ रहा है? लास्ट बार और बोलूंगा, Cube root निकालने का मतलब होता है ऐसा नंबर निकालना जिसका Cube वो नंबर हो, ऐसा नंबर निकालना जिसका Cube वो नंबर हो। दो बार बोल दिया आप लोग के लिए। ये वाला आप लोग के ऊपर छोड़ दे, कर लेंगे, बन जाएगा, बहुत आसान है भैया, बहुत आसान है। ठीक है, आगे चलते हैं। फाइनली क्या दिया हुआ है? Find the cube root using factorisation. दो और क्वेश्चंस बहुत आसान, पहले से कर चुके, एक मैं करूंगा एक आप करोगे। प्राइम फैक्टराइजेशन तो आता है, उसकी मदद से Cube root निकालना आता है, अरे वो product of triplets of equal factors आ जाएंगे। ठीक है, तो इसको मैं कर देता हूं। आप फिर आ गए one eleven zero five nine two है ना, थोड़ा सा बड़ा जाएगा दोस्तों और कुछ नहीं है, यहीं पे करता हूं। चलो eleven zero five nine two, ये आपके एनसीईआरटी के ही क्वेश्चंस हैं। हाँ इतने बड़े बड़े, हाँ भैया लास्ट में टू आ रहा है, टू से चले जाएगा। टू फाइव टेन, आराम से करना, आराम से करेंगे, बड़े बड़े क्वेश्चंस को एक बार में सही आना चाहिए। टू फाइव टेन, वन आगे कैरी हुआ, टू फाइव टेन, टू टू जा फोर, वन आगे कैरी हुआ, टू नाइन जा एटीन, वन आगे कैरी हुआ, टू सिक्स जा, ठीक है, बहुत आराम से। लास्ट में सिक्स आ रहा है, फिर से टू से चले जाएगा। टू टू जा फोर, वन आगे कैरी हुआ, टू सेवन जा फोर्टीन, वन आगे कैरी हुआ, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन आगे कैरी नहीं हुआ, टू फोर जा एट, वन आगे कैरी हुआ, टू एट जा सिक्सटीन। ठीक है, लास्ट में एट है, फिर से टू से चले जाएगा, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, वन आगे कैरी हुआ, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर, टू फोर जा एट। अरे जाता ही जा रहा है सर, छोटा ही नहीं हो रहा ये नंबर। अरे होगा छोटा सा, करके देखते रहो बस। टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन आगे कैरी हुआ, टू नाइन जा एटीन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, काटते जाओ बस। टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, वन आगे कैरी हुआ, टू फाइव जा टेन, वन आगे कैरी हुआ, टू सिक्स जा ट्वेल्व। ठीक है, क्या बात है। टू वन जा टू, वन आगे कैरी हुआ, टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, वन आगे कैरी हुआ, टू एट जा सिक्सटीन। ठीक है, अब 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 सुनना सुनना, अब फिर से आप टू से काट सकते हो, लेकिन मुझे चलो छोड़ो यार, कर ही देते, कर ही देते हैं आप लोग, आप लोग के लिए। मुझे वैसे ऑलरेडी पता है कि जो वन सेवन टू एट है ना, आप इसको ट्वेल्व से काट सकते हो, डायरेक्ट ट्वेल्व से तीन बार कट जाएगा। ठीक है, बट ठीक है चलो कर देते हैं आप लोगों के लिए। हाँ तो ये टू एट जा सिक्सटीन, वन आगे कैरी हुआ, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन आगे कैरी नहीं, टू फोर जा एट, ठीक है, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, खत्म होने वाला है, टू टू जा फोर, टू वन जा टू, वन आगे कैरी हुआ, टू सिक्स जा ट्वेल्व, खत्म होने वाला है, खत्म होने वाला है, इंतजार करिए, इंतजार करिए भैया। टू वन जीरो एट आएगा। ठीक है, इतना ही करते हैं इधर, फिर अगले पेज में कर, मतलब अगले मतलब इधर ही करते हैं, जरा देखते रहना भैया, डैश डैश लगा देते हैं तनी कुछ कौनो गलती नहीं होनी चाहिए। ठीक है, क्या बचा वन जीरो एट, अभी आगे कंटिन्यू करेंगे इसको, है ना, वन जीरो एट, क्या बात है, टू फाइव जा, टू फोर जा, टू ट्वेंटी सेवन जा, थ्री नाइन जा, थ्री थ्री जा, थ्री वन जा, हो गया भैया, सर हो गया। अरे एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, देखो कितना बड़ा गया भैया, कितना बड़ा गया, समझ आ रहा है? लेकिन बहुत आसान है। ठीक है, बस सॉल्व करना है, वो आप लोग की पेशेंस को टेस्ट कर रहे हैं कि आप कब तक बने रहते हो, और छोड़ना नहीं है भैया, जो छोड़ता नहीं है वही जीतता है। ठीक है, चलो क्या लिखेंगे भैया यहाँ पे, वन वन जीरो five nine two is equals to क्या लिख सकता हूं भैया, two into two into two, two into two into two. एक काम करते हैं ना, यहीं पे डब्बे बना लेते हैं, इतनी मेहनत कौन करेगा। एक ट्रिपलेट, डब्बा आइए प्लीज, डब्बा आइए भैया, डब्बे की जरूरत है। एक ट्रिपलेट, दूसरा ट्रिपलेट, तीसरा ट्रिपलेट, ठीक है, इसको और यहां पे ट्रिपलेट बन जाएगा, एक टू दो टू, है ना। तो ये इसको हम गोला कर देते हैं ना भैया, गोला कर देते हैं, जरा देखिएगा, इसको अलग से मार्क कर देते हैं, ठीक बा। अब आप इस डब्बे पे आ जाते हैं, देखो एक और ट्रिपलेट, अरे सारे ट्रिपलेट बन गए, मतलब ये एक Perfect Cube है, मतलब ये एक Perfect Cube है। और आपसे Cube root निकालने को बोला है, मतलब Perfect Cube होगा ही होगा। आपसे Cube root निकालने को बोला है, मतलब Perfect Cube होगा ही होगा। ट्रिपलेट्स बन गए, कौन कौन से भैया, तीन टू को एक टू मान लेंगे, तीन टू को एक टू मान लेंगे, तीन टू को एक टू मान लेंगे, तो कितने आ रहे हैं भैया, एक यहां से निकल जाएगा। कैसे करें भैया, बीलू से कर दें, बीलू से जरा देखना, एक टू यहां से निकल जाएगा, एक टू यहां से निकल जाएगा, एक टू यहां से निकल जाएगा, एक टू या ग्रीन वाले से निकल जाएगा, तो इसको मैं इधर लिख देता हूं भैया, एक टू यहां से निकल जाएगा और एक थ्री यहां से निकल जाएगा। तो आंसर क्या आ रहा है, डायरेक्ट कर दे, two into two into two into two into three, चार बार टू है, एक दो तीन चार और एक बार थ्री, है ना। तो फाइनल आंसर, तो final answer two into two into two into two, sixteen into three forty eight, forty eight, यही आपका आंसर है दोस्तों। फोर्टी एट का Cube होता है one one zero five nine two. और अगर शक हो, जैसे अगर मुझे मुझ में ही शक हो, तो forty eight into forty eight into forty eight is equals to one one zero five nine two is the correct answer. क्या बात है, मतलब फोर्टी एट ही वही नंबर है भैया। मतलब, मतलब कहने का मतलब क्या, Cube root of one one zero five nine two होता है दोस्तों फोर्टी एट। आई होप आप लोगों को बातें समझ आ रही होंगी। ठीक, आगे चलते हैं भैया, आगे चलने के लिए कुछ बचा ही नहीं है, आगे चलने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। बाय द वे अभी एक क्वेश्चन छोड़े हैं, वो कर देना, ठीक है, कर दोगे? आया मजा लेक्चर में? अरे बहुत आसान था, बहुत छोटा सा लेक्चर था। मेरे ख्याल से जितने भी वन शॉट लेक्चर्स हम लोगों ने निपटाए हैं, एक दो चैप्टर दोस्तों दो शॉट्स में निपटाए हैं, ठीक है, बट एनीवे जितने भी चैप्टर हम लोगों ने वन शॉट में निपटाए हैं, सबसे छोटा चैप्टर यही होगा, ठीक है, और बहुत आसान चैप्टर भी आप लोगों को लगा होगा। वैसे मैंने पूरी कोशिश करी कि जितने भी चैप्टर्स मैंने आप लोगों को समझाए हैं, आप लोग को सारे मेरे पढ़ाने के बाद आसान लगे हैं and most importantly, most importantly मजेदार लगे हैं। इसी के साथ थैंक यू वेरी मच जो अभी तक बना हुआ है। मैं आपसे मिलूंगा फिर कभी और, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, मस्ती करो, चिल करो, खेलो कूदो, जो जो करना है वो करो, जो पसंद है वो करो, किसी को हार्म मत करना बस। Bye bye and take care, see you later boys and girls.